ओके गाइस, तो फाइनली सैमसंग ने रिलीज़ कर दिया है A52 smartphone के लिए one U six point O with Android 14 की स्टेबल अपडेट। तो आज के इस नई वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं इस अपडेट के बारे में, क्या कुछ इंप्रूवमेंट्स और फीचर्स के साथ अपडेट को रिलीज़ किया गया है। एग्जैक्टली मैं आप लोगों को एक एक फीचर्स एक्सप्लेन करके बताने वाला हूँ। तो अगर आपके पास सैमसंग का कोई सा भी स्मार्टफोन है और आप लोग वन you six point O के फीचर्स जानने में इंटरेस्टेड हो तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट हो सकती है, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। उसके साथ साथ वीडियो में कुछ भी पसंद आती हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि सैमसंग ने ऑफिशियली A52 smartphone के लिए one U six point O with Android 14 की स्टेबल अपडेट इंडिया में रिलीज कर दी है। बात करें इसके अपडेट फाइल के बारे में तो two thousand two hundred seven point three five M B की अपडेट फाइल दी गई है। 1 दिसंबर 2023 का लेटेस्ट सिक्योरिटी पैच इंक्लूड किया गया। बाकी ये अपडेट जो है ना वो इंडिया में रिलीज किया गया है। दोस्तों यहाँ पे अगर आपके पास A52 का स्मार्टफोन है तो आप लोग अपने फ़ोन के सॉफ्टवेयर अपडेट ऐप में चेकआउट करो, फाइनली अपडेट मिल चुकी होगी और काफ़ी अच्छी अपडेट है। अपडेट ज़रूर से ज़रूर कर लेना। और जिन भी यूज़र्स को अभी तक अपडेट नहीं मिला है उन्हें 3 से 4 दिन के अंदर अंदर तक अपडेट जो है वो मिल जाएगी। तो दोस्तों चलिए हम बात करते हैं one U six point O with Android 14 के सभी New features के बारे में। सैमसंग ने यहाँ पे वन you six point O के अंदर क्या क्या New features जो है वो ऐड किया है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं लॉक स्क्रीन के बारे में। तो लॉक स्क्रीन में क्लॉक के अंदर कुछ न्यू फॉन्ट स्टाइल जो है वो ऐड किए गए हैं। उसके साथ साथ क्लॉक को आप जो है वो लॉक स्क्रीन पे कहीं भी मूव कर सकते हो। वन you five point one के अंदर मूव नहीं कर पाते थे, लेकिन यहाँ पे सिक्स पॉइंट ओ के अंदर जो है वो कहीं पर भी जो है वो क्लॉक को मूव कर सकते हो। उसके साथ साथ यहाँ पे कुछ न्यू क्लॉक की ऑप्शन भी दी गई है जो कि आप लोग अपने अकॉर्डिंग डिज़ाइन वाइज जो है वो अपने लॉक स्क्रीन पे रख सकते हो। बाकी लॉक स्क्रीन की जो नोटिफिकेशन होती है ना तो उसकी भी यहाँ पे ट्रांसपेरेंसी जो है ना वो आप लोग अपने से सेट कर सकते हो, कम या ज़्यादा आप लोगों को नोटिफिकेशन की ट्रांसपेरेंसी रखनी है वो भी लॉक स्क्रीन में जो है वो आपको फीचर्स मिल जाती है। आप अपने अकॉर्डिंग ये सभी चेंजेस जो है ना वो लॉक स्क्रीन में कर सकते हैं। चलिए जानते हैं अब हम होम स्क्रीन के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे होम स्क्रीन पे कुछ खास मेजर चेंजेस जो है वो नहीं किए गए, बस एप्लीकेशन के कलर को जो है वो माइनर सा चेंज किया गया है। ठीक है, एप्लीकेशन के कलर को थोड़े मोड़े यहाँ पे चेंज किए गए जो कि ऑफकोर्स हमारे फ़ोन के होम स्क्रीन को काफ़ी कूल या बेहतरीन सा लुक जो है वो प्रोवाइड कराता है। बात करें नोटिफिकेशन पैनल के बारे में तो दोस्तों यहाँ पे नोटिफिकेशन पैनल में काफ़ी अच्छी चेंजेस यहाँ पे की गई है। कम्प्लीटली रीडिज़ाइन जो है वो नोटिफिकेशन पैनल को किया गया है। फ़ोन के टॉप लेफ्ट से स्वाइप करोगे तो नोटिफिकेशन दिखेगा, उसके साथ साथ टॉप राइट से स्वाइप करोगे तो नोटिफिकेशन पैनल मिलेगा, जिसमें जो है वो कुछ बड़े बड़े से आइकन्स ऐड कर दिए गए, जैसे कि वाईफाई के आइकन, फिर से ब्लूटूथ के आइकन जो है वो बड़े बड़े से ऐड कर दिए गए हैं। उसके बाद आप लोगों को जो है वो यहाँ पे ब्राइटनेस कंट्रोल भी काफ़ी बेहतरीन सा मिल जाता है। दोस्तों यहाँ पे ये नोटिफिकेशन पैनल को जो है ना वो आप लोग अपने अकॉर्डिंग एडिट कर सकते हो। काफ़ी बेहतरीन सी नोटिफिकेशन पैनल जो है ना वो हमें वन ई सिक्स पॉइंट ओ में दी गई है, जो कि कम्प्लीटली रीडिज़ाइन नोटिफिकेशन पैनल को किया गया है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे वन ई फाइव पॉइंट वन या फिर से वन ई फाइव पॉइंट ओ की नोटिफिकेशन देखते हो तो। अगला कम्प्लीटली चेंजेस जो किया गया वो दोस्तों वेदर एप्लीकेशन में किया गया। यहाँ पे वेदर एप्लीकेशन को कम्प्लीटली रीडिज़ाइन कर दी गई है। वेदर की सभी इंफॉर्मेशन जो है वो ऐड देखने के लिए मिल जाती है। उसके साथ साथ विजिट भी यहाँ पे इम्प्रूव की गई है, ठीक है। जैसा कि आप लोग होम स्क्रीन पे देख पा रहे होगे कि वेदर की जो विजिट होती है ना उसे भी इम्प्रूव किया गया है। होम स्क्रीन पे अगर आप सेट करते हो तो कुछ इस प्रकार से आपको कूल सा लुक जो है वो दिखने के लिए मिलेगा। उसके साथ कैमरा में भी जो है वो कुछ न्यू विजिट दिए गए हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। और इसमें ऑप्शन भी आप लोगों को दिए गए हैं, आप लोग अपने अकॉर्डिंग जो है वो ऑप्शन सेट कर सकते हो। Then फिर यहाँ पे विजिट पे क्लिक करोगे और ऑटोमेटिक जो है वो यहाँ पे पिक्चर क्लिक हो जाएगा। तो ये फीचर्स आपको विजिट के अंदर देखने के लिए मिल जाती है। चलिए जानते हैं हम सेटिंग्स के बारे में। तो देखिए यहाँ पे सेटिंग्स में जो है वो कुछ खास चेंजेस नहीं किए गए हैं, ठीक है। थोड़े मोड़े से जो है वो डिज़ाइन को इम्प्रूव करने की कोशिश की गई है। और यहाँ पे जो सेटिंग में आइकन्स हमें देखने के लिए मिलती है, ठीक है, उसमें माइनर माइनर से यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं या कह सकते हो कि रीडिज़ाइन किया गया है। बाकी सेटिंग के अंदर बैटरी के जो है वो अलग से सेक्शन बना दिए गए हैं और यहाँ पे बैटरी के सेक्शन पे आप क्लिक करोगे तो दोस्तों यहाँ पे बैटरी के जो प्रोफाइल आएगा ना, ठीक है, उसको कम्प्लीटली रीडिज़ाइन कर दिया गया है। काफ़ी सारे इंफॉर्मेशन जो है वो बैटरी के आप लोगों को मिल जाएंगे और उसे जो है वो रीडिज़ाइन कर दिया गया है। अगला फीचर यहाँ पे कैमरे में ऐड किया गया है, जो कि आप लोगों को माइनर माइनर सा चेंजेस तो ऑलरेडी कैमरे में किए गए हैं। उसके साथ साथ फोटो रिजोल्यूशन का भी ऑप्शन जो है वो दिया गया है। और दोस्तों यहाँ पे क्या होता था कि जब हम कोई भी फ़ोटो क्लिक करते थे तो उसमें जो है ना वो डेट एंड टाइम जो है वो ऐड हो जाता था वन ई फाइव पॉइंट वन के अंदर। लेकिन दोस्तों यहाँ पे वन ई सिक्स पॉइंट टू में क्या कर सकते हैं आपकी डेट एंड टाइम को जो है ना वो एडिट कर सकते हो। मानो कि अगर आप दस दिन पहले यहाँ पे कोई भी फोटो क्लिक किए हो और उसे आज, ठीक है, प्रेजेंट डे में आपको किसी को सेंड करना है, पास्ट की फ़ोटो अगर आपको फ्यूचर में सेंड करना है या प्रेजेंट डे में सेंड करना है, ठीक है, तो आप यहाँ पे डेट एंड टाइम को जो है ना वो एडिट करके सेंड कर सकते हो, जो कि यहाँ पे वन यूआई 6.0 में ये फीचर्स जो है वो ऐड कर दी गई है। ये फीचर्स आपको कैमरे के अंदर देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। तो अब अगर हम बात करें सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के बारे में, तो देखिए यहाँ पे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी एप्लीकेशन को कम्प्लीटली रीडिज़ाइन किया गया है और इसमें भी आप लोगों को छोटे मोटे चेंजेस जो है वो सभी जगह देखने के लिए मिलेगी, जो कि आपको डे टू डे लाइफ में इस्तेमाल करोगे तो ऑफकोर्स आपको सभी फीचर्स जो है वो मिलने वाली है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार विजिट किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिएगा। साथ ही साथ वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि वन यूआई 6.0 में काफ़ी सारे New features जो है वो दिए गए हैं और सभी फीचर्स को मैं यहाँ पे वन बाई वन करके जो है वो एक्सप्लेन कर रहा हूँ। दोस्तों यहाँ पे अगला फीचर जो ऐड किया गया वो म्यूजिक एप्लीकेशन में ऐड किया गया, ठीक है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि म्यूजिक की विजिट जो है वो कुछ इस प्रकार से आप लोगों को देखने के लिए मिलेगी, चाहे वो लॉक स्क्रीन हो गया, नोटिफिकेशन हो गया, अलग ही वेब आप लोगों को यहाँ पे म्यूजिक के ऐप में देखने के लिए मिलने वाला है, ठीक है। मतलब कि नोटिफिकेशन के अंदर जो है वो, वो वेब इम्पैक्ट का ऑप्शन फाइनली इंक्लूड कर दिया गया। जब भी आप म्यूज़िक प्ले करोगे तो कुछ इस प्रकार का वेव इम्पैक्ट जो है वो म्यूज़िक नोटिफिकेशन या फिर से लॉक स्क्रीन के अंदर जो है वो मिलने वाली है, जो कि काफ़ी खूबसूरत सा म्यूज़िक नोटिफिकेशन हमें देखने के लिए मिलता है। ये भी फीचर जो है वो वन ई 6.0 के अंदर ऐड किए गए हैं। अगले फीचर के बारे में बात करें तो दोस्तों यहाँ पे परमिशन यूज्ड में New features देखने के लिए मिल जाती है, ठीक है। जो भी ऐप्स के परमिशंस होते हैं ना तो उसमें ऐप आइकन्स जो है ना वो ऐड कर दिए गए हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो कि वन ई 5.1 में जो है ना वो ऐप आइकन्स ऐड नहीं किए गए थे, लेकिन यहाँ पे परमिशंस यूज्ड में जो है वो ऐप आइकन ऐड कर दिए गया है, जो कि इंटरफेस को काफ़ी खूबसूरत बनाता है। उसके साथ साथ यहाँ पे कैलेंडर में ड्रॉप एंड डाउन का जो है वो फीचर्स ऐड कर दिया गया। पहले क्या होता था ना कि हमें डेट या ईयर लाने के लिए काफ़ी स्क्रॉल करने पड़ते थे, स्वाइप करने पड़ते थे, लेकिन यहाँ पे ड्रॉप एंड डाउन के फीचर्स आने के बाद आप जो है वो डायरेक्टली यहाँ पे ईयर को सेलेक्ट कर सकते हो। तो ये आपको कैलेंडर में फीचर जो है वो मिल जाती है। उसके साथ साथ वाईफाई में भी जो है वो काफ़ी अच्छी चेंजेस यहाँ पे की गई है। जैसा कि आप लोग यहाँ पे कंपेरिजन भी देख सकते हो कि वन ई 5.1 में आप लोगों को वाईफाई में जो है ना वो क्विक शेयर का ऑप्शन मिलता था, लेकिन वन ई 6.0 में जो है ना वो शेयर नेटवर्क का ऑप्शन जो है वो ऐड कर दिया गया। तो वाईफाई में ये फीचर्स ऐड कर दिए गए हैं। चलिए हम बात करें माई फाइल्स के बारे में, फाइल्स एप्लीकेशन में क्या क्या चेंजेस किए गए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे फाइल्स एप्लीकेशन को जो है वो कम्प्लीटली रीडिज़ाइन किया गया है। काफ़ी अच्छी इंप्रूवमेंट्स जो है वो फाइल्स में की गई है। अलग अलग सेक्शंस आप लोगों को देखने के लिए मिल जाती है।
कलर जो है वो काफ़ी अच्छी यहाँ पे ऐड किए गए हैं। तो ये सभी चेंजेस जो है ना वो फाइल्स एप्लीकेशन में की गई है। उसके साथ साथ गैलरी में क्या होता था कि हम कोई पिक रखे हुए हैं, फ़ोटो रखे हुए हैं, ठीक है, उसमें टेक्स्ट के साथ साथ अगर कोई क्यूआर कोड है तो वन ई फाइव पॉइंट वन में क्या होता था कि क्यूआर कोड स्कैन नहीं हो पाता था, आप टेक्स्ट को अलग कर सकते थे सिर्फ। लेकिन अब क्या हो गया कि यहाँ पे क्यूआर कोड को आप अलग भी कर सकते हो, साथ ही साथ गैलरी में कोई पिक है तो गैलरी में ही जो है वो क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हो। तो ये फीचर आप लोगों को जो है वो इसमें वन ई सिक्स पॉइंट ओ में ऐड मिल जाता है। उसके साथ साथ गैलरी में ही फ़ोटो आप कोई भी ओपन करते हो उसके इंफॉर्मेशन वाले सेक्शन में जाओगे या डिटेल्स वाले सेक्शन में तो बैकग्राउंड इफेक्ट, उसके बाद रीमास्टर, ऑब्जेक्ट इरेजर, ये सभी जो है ना वो डिटेल वाले ऑप्शन में ही देखने के लिए मिल जाता है। जबकि 5.1 में क्या होता था कि एडिटिंग टूल्स में जाते थे तो उसमें ये सभी फीचर्स आपको मिलता था, बैकग्राउंड इफेक्ट का, रीमास्टर का, फिर से ऑब्जेक्ट इरेजर का। लेकिन यहाँ पे डिटेल्स वाले ऑप्शन में ही जो है वो इन सभी फीचर्स को ऐड कर दिया गया है। और दोस्तों बात करें अगले फीचर के बारे में तो सैमसंग के ऑफिशियल कीबोर्ड में जो है वो कुछ इमोजीज़ को ऐड किए गए हैं। उसके साथ साथ इमोजीज़ के कलर को यहाँ पे चेंज करने की कोशिश की गई है और उसके शेप एंड साइज़ को भी जो है वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव किया गया, जो कि काफ़ी कूल या फिर से फनी सा जो है वो हमें इमोजीज़ इसमें देखने के लिए मिलता है। साथ ही साथ यहाँ पे एनिमेशन भी कुछ जो है ना वो न्यू ऐड किए गए हैं, ठीक है। वन ई सिक्स पॉइंट टू में जो भी हमें एनिमेशन देखने के लिए मिलती है वो भी काफ़ी कूल कूल सी एनिमेशन जो है वो मिल जाती है। तो दोस्तों ये सभी हाईलाइटिंग फीचर्स थी जो कि वन ई सिक्स पॉइंट ओ में आपको मिलती है। वैसे छोटे मोटे से काफ़ी सारे फीचर्स जो है वो इस अपडेट में इंक्लूड किए गए हैं। अब हम बात कर लेते हैं कि क्या-क्या बग्स हमें देखने के लिए मिलती है इस अपडेट के अंदर और वो सभी बग्स जो है वो कब तक फिक्स हो सकती है। तो दोस्तों यहाँ पे इस अपडेट के अंदर जो है ना वो थोड़ी सी हीटिंग इशू, थोड़ी सी बैटरी ड्रेन, थोड़े मोड़े हमें लैग भी जो है वो देखने के लिए मिलते हैं। डे टू डे लाइफ में आप लोग कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करोगे तो वो जो है क्रैश हो सकता है। तो ये सभी बग्स जो है वो हमारे को वन ई सिक्स पॉइंट ओ के स्टेबल अपडेट में देखने के लिए मिलती है। अब बात करें कि ये बग्स कब तक फिक्स हो सकते हैं, तो सैमसंग क्या करेगा यहाँ पे नेक्स्ट अपडेट में जो है ना वो ये सभी बग्स को फिक्स कर देगा, ठीक है। ये चीज़ का आपको ध्यान में रखना है। तो ये सभी फीचर्स थे वन ई सिक्स पॉइंट ओ के टॉप हाईलाइटिंग फीचर्स। छोटे मोटे फीचर्स काफ़ी सारे इंक्लूड कर दिए गए हैं जो कि आप लोग डे टू डे लाइफ में यूज़ करोगे तो ऑफकोर्स यहाँ पे आपको एक एक फीचर्स जो है वो पता लगने वाला है। होपफुली आपको वीडियो काफ़ी पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर लेना। उसके साथ साथ डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप की लिंक दी गई है, तो आपने अभी तक वहाँ पे ज्वाइन नहीं किया है तो वहाँ पे भी ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। तो मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।